ओके ओके, कोई बात नहीं। आ, क्योंकि हमारा समय हो चुका है और आज हमें ज्यादा से ज्यादा सरिता मैम को सुनना है और उनके सेलिब्रेशन को हमें देखना है, तो हम आपके बीच में बाधा नहीं बनेंगे और हम सब आप सबके सहयोग से, सभी अपराजिताओं के सहयोग से, हम वार्म welcome के साथ में हमारी प्यारी सी मुंबई से Sarita Kamble जी को इनवाइट करेंगे जोरदार तालियों से। Welcome ma'am, welcome, most welcome.
Welcome ma'am, welcome.
Welcome Sarita ma'am, welcome on the screen.
Welcome Sarita ji, welcome. Welcome.
Most
Welcome Sarita didi, welcome, most welcome.
Thank
Most welcome दीदी।
Most welcome ma'am, most welcome.
thank you, thank you very much.
Most welcome दीदी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Heartily welcome on the screen, most welcome.
Most welcome Sarita ma'am, most welcome.
welcome on the screen.
Thank you, thank you very much. आप सभी भाई बहनों का मुझे ऐसा ही प्यार मिलते रहे और एवरीडे वन पीएम जय RCM. पहले तो मैं आप सभी का स्वागत करना चाहती हूँ दिल से। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आज मेरा सेलिब्रेशन है और आप आए, इसीलिए वो सेलिब्रेशन बहुत अच्छे तरीके से हो जाएगा। तो एवरीडे वन पीएम जय RCM. आपका हंसता मुस्कुराता चेहरा देख के आज मुझे बहुत बढ़िया आ रहा है। और मैंने पहले बताया कि मैं बहुत इमोशनल हूँ, भावुक हूँ, और ज्यादा प्यार मिलने के बाद मेरे आंखों में से आंसू हंड्रेड परसेंट आते ही आते हैं। तो बाधा नहीं बन जाती हूँ, तुरंत स्क्रीन शेयर कर देती हूँ। जो भी को साथी है आप मुझे बता देना कि मेरी स्क्रीन शेयर हो गई कि नहीं। आ गई मैम?
यस मैम, आ चुकी है, फुल कर लीजिए मैम।
आ गई।
हाँ, हो गई full?
Yes ma'am, हो गई।
Yes yes, thank you, thank you very much. सभी साथियों का मैं तहे दिल से welcome करना चाहती हूँ। और आप जो भाई बहन और आदरणीय गुरुदेव बीसी सर को मैं बहुत बहुत धन्यवाद और कोटि कोटि प्रणाम देना चाहती हूँ, क्योंकि जो भी हूँ मैं आज उनके वजह से हूँ।
आनंद एक मिनट।
और आप सभी भाई बहनों का, मायके का, क्योंकि एवरीडे वन पीएम जय RCM में हमें मायका दिया है।
ये नहीं बैठ के Welcome वाले।
एवरीडे वन पीएम जय RCM में हम सभी बहनों के मायका मिला है। और मायके का प्यार कैसे होता है आप सभी को पता है। मायका मायका होता है, वहाँ बहुत बड़ी खुशी होती है, प्यार होता है। तो बहुत बहुत तन से, मन से और दिल से मैं आप सभी का welcome करना चाहती हूँ। अ, मेरा छोटा सा परिचय देना चाहती हूँ। मैं Sarita Kamble मुंबई महाराष्ट्र से अब Star_Emerald लेवल पे काम कर रही हूँ और मुझे ज्यादा अच्छा लग रहा है वो मैं अपराजिता टीम का हिस्सा हूँ। तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ पूरी अपराजिता टीम को, क्योंकि इस लायक मुझे समझा कि मैं अपराजिता टीम का हिस्सा बन सकूँ। तो इसके लिए गुरुदेव बीसी सरकार में और एक बार धन्यवाद करना चाहती हूँ, क्योंकि उनके वजह से वन पीएम मेरे जिंदगी में आया और मुझे आप सभी अपराजिता से बहनें मुझे मिली।
If you want to be successful quickly then build your business with a couple. अगर आप बहुत जल्द बड़ी सफलता पाना चाहते हो तो कपल के साथ RCM करना शुरू कीजिए, क्योंकि आदरणीय गुरुदेव बीसी सर हमेशा कहते हैं जो कपल के साथ काम करते हैं वो हंड्रेड परसेंट सफल होते हैं। और मुझे ऐसा लग रहा है कि जब से मैं राहुल सर के साथ काम कर रही हूँ और मैं हंड्रेड परसेंट आगे बढ़ रही हूँ, सफलता प्राप्त कर रही हूँ, क्योंकि जो काम एक हाथ से नहीं होता है वो काम दो हाथ से जल्द से जल्द हो जाता है। तो मैं राहुल सर का भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ कि राहुल सर आज हमेशा आप मुझे ऐसा ही साथ दीजिए और मैं हमेशा आपके साथ साथ में, आपके सुख में, आपके दुख में हमेशा आपके साथ में रह के आपके साथ में काम करना चाहती हूँ। मेरा थोड़ा सा एक मन की बात आपके साथ मैं शेयर करना चाहती हूँ। हाउस वुमेन से Star_Emerald तक का मेरा सफर, जिस दिन से इस RCMAbhiyan में आ, मैं जुड़ी हूँ, जिस दिन से इस सिस्टम में मैं आई हूँ, लगभग मेरे जीवन में 2007 में RCM परिवार का मैं हिस्सा बनी हूँ। लेकिन मेरे मन में हमेशा डर था, मैं आगे बढ़ नहीं पाती थी, लेकिन मन बहुत कहता था कि सरिता तुझे आगे बढ़ना है, सरिता तुझे ये करना है, सरिता तुझे वो करना है, लेकिन मन कहाँ ना कहाँ डर था। और मैंने हमेशा बड़े बड़े सेमिनार सेमिनार में, होम मीटिंग में मैं हमेशा जाती थी, पॉजिटिव होती थी, माहौल में आती थी, हमेशा कुछ ना कुछ करने में ऐसा हौसला होता था कि आज अब आ, आज अभी आगे बढ़ेंगे। लेकिन ऐसे बहुत सारे राहुल सर के माध्यम से मुझे स्टेज पे जाने का मौका मिला, बात करने का मौका मिला, लेकिन मेरा दिल खोल के मैं नहीं बात करती थी। लेकिन एवरीडे वन पीएम जय RCM जिस दिन से मेरे जीवन में आया है और आदरणीय गुरुदेव बीसी सर ने मेरे सर के ऊपर जो आशीर्वाद रखा है, उन्होंने दो हाथ रखे हैं मेरे सिर के ऊपर कि आपका डर मुझे दे दो और आप मैदान में दौड़ जाओ। और उस दिन से मेरे दिल में सा जो डर है वो निकल गया है और मैं ऑटोमेटिकली ये मैं हमेशा सोचती थी कि बड़े-बड़े सेमिनार में लीडर्स आते थे, कोर लीडर्स आते थे, टेक्निकल अचीवर्स आते थे, एमराल्ड अचीवर्स आते थे, Star_Emerald लेवल आते थे, सभी अच्छी अच्छी बातें करते थे, प्रमोशन करते थे, खुद लीडर है। मुझे ऐसा लगता था कि मैं कब लीडर बनूँगी, मेरे मन में हमेशा ख्याल होता था। और उस कुर्सी पे बैठ के मैं हमेशा सोचती थी कि मैं इस स्टेज पे आऊँगी। ये कुर्सी से ये स्टेज का देव मेरा संघर्ष था, मेरा जीवन था, वो लगभग 10 साल मुझे लगा उस कुर्सी से इस स्टेज पे आने के लिए मुझे 10 साल लगा। लेकिन एवरीडे वन पीएम जय RCM के माध्यम से मुझे 10 सितंबर 2024 मुंबई में विजेता दिन बना और मेरा पूरा डर निकल गया। जिस टाइम मैं स्टेज पे चढ़ी हमेशा मैं पॉजिटिव थी, एनर्जी थी और लगभग 2 सेशन मुंबई में हुए थे और 2 सेशन में मैंने लगभग दो दो घंटे बात की थी। ये Sarita_Kamble एक मिनट से दो मिनट मैसेज देने के लिए डरती थी, लेकिन मैंने ये काम किया एवरीडे वन पीएम जे के। तो ये Housewife मतलब घर की काम वाली बाई से आज Star_Emerald के लेवल तक मैं काम कर रही हूँ और आपके साथ आज एक मैं लीडर बन के आप सभी के साथ बात कर रही हूँ। और एक और एक मेरा फोटो है कि ये विजेता दिन का, जिस दिन मैंने वो स्टेज पे गई और मेरे दिल में कोई डर नहीं था, पूरा मैं खिले दिल से मैं आके स्टेज पे गई। मुझे ऐसा लगता था कि मैं ये बन सकती हूँ, हंड्रेड परसेंट मैंने बना, मैंने मेरा सपना पूरा किया और मैं आज अपराजिता टीम की हिस्सा हूँ। मेरी फैमिली केयरिंग सिस्टम, यहाँ आने के बाद मैं बहुत इमोशनल हो जाती हूँ। My mummy papa, ये मेरे मम्मी पापा है, मेरे पापा मुंबई पुलिस में काम करते हैं, मेरी मम्मी Housewife है, और लेकिन उनके संस्कार है जो मुझे मिले हैं, मैं उनको धन्यदान देना चाहती हूँ, धन्यवाद देना चाहती हूँ, उनको मैं कोटि कोटि प्रणाम करना चाहती हूँ। और अगले जन्म में भी Sarita Kamble का जन्म हुआ तो इनके पेट से ही हुआ, ऐसे मैं हमेशा उनका बोलती हूँ, क्योंकि उन्होंने बचपन में बहुत सारे जीवन में संघर्ष किए हैं और उन्होंने हमें पाल पोस के बड़ा किया है। ऐसे माता पिता सभी के भाग्य में होने चाहिए। मैं बहुत भाग्यशाली हूँ, परम भाग्यशाली हूँ और बहुत बहुत भाग्यशाली हूँ क्योंकि मुझे ऐसे माता पिता मिले। मुझे भाई नहीं है, लेकिन मेरे मम्मी पापा ने हमें कभी ऐसा एहसास नहीं हुआ दिया कि हाँ उनको चार बेटी है। उन्होंने हमेशा ऐसा ही दिया कि बेटी है मेरी, बेटे है। और मैं मेरी मन की बात कहना चाहती हूँ, मैं चार बहनों में मेरा दो नंबर है और मेरे पापा का हर एक सपना मुझे पूरा करना था और मैंने आज ये पूरा किया है कि बेटा नहीं हुआ तो क्या हुआ, बेटी भी सब कुछ बेटे जैसे काम कर सकती है। आज मैंने मेरे पापा का, मेरा सपना था मुंबई पुलिस में काम करना था क्योंकि मेरे पापा मुंबई पुलिस में काम करते थे, लेकिन इस अभियान में, इस आरसीएम परिवार का मैं हिस्सा बनी और उस दिन से मैंने ठान लिया कि मुंबई पुलिस में होके भी पापा का नाम बड़ा कर सकती है, लेकिन आरसीएम परिवार का हिस्सा बन के भी, एज एक लीडर बन के भी मैं मेरे मम्मी पापा का नाम रोशन कर सकती हूँ। और आज सच में मैं भगवान को भी धन्यवाद देना चाहती हूँ, मेरे मम्मी पापा को धन्यवाद देना चाहती हूँ, पूरे आरसीएम परिवार को धन्यवाद देना चाहती हूँ, स्पेशल धन्यवाद राहुल सर को देना चाहती हूँ क्योंकि उन्होंने मुझे सपोर्ट किया, उन्होंने मेरे अंदर कुछ ना कुछ ऐसा निर्माण किया कि एज अ तू एक लीडर बन सकती है, तू अपराजिता टीम का हिस्सा बन सकती है, तू आरसीएम परिवार का हिस्सा बन सकती है और तू कुछ कर सकती है। तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ मेरे मम्मी पापा को। आपका ऐसा ही प्यार मेरे ऊपर हमेशा रहे और आपके सपोर्ट के वजह से आज ये सरिता आपकी बेटी आगे बढ़ रही है और आपका हमेशा आशीर्वाद ऐसा ही रखे। और हंड्रेड परसेंट मम्मी पापा को मैं I love you बोलना चाहती हूँ। मैं आपसे बहुत सारा प्यार करती हूँ क्योंकि मैं अभी भी फील्ड पे जाती हूँ तभी मेरे मम्मी पापा का दिन में दो तीन बार मुझे फोन आता ही आता है, कहाँ तक पहुंची, कैसे पहुंची। तो मैं मेरे पापा को धन्यवाद देना चाहती हूँ। I love you mummy papa, बहुत बहुत धन्यवाद। ये मेरे मौसी अंकल है, इन्होंने, ये मेरी सगी मौसी है, आ, इन्होंने मुझे आरसीएम सिस्टम में लाया अंकल जी ने, क्योंकि आज जो भी हूँ मैं उनके वजह से हूँ, क्योंकि मैं मुंबई पुलिस की नौकरी करना चाहती थी, लेकिन मेरे जीवन में 2007 में इन्होंने उनके माध्यम से मेरे जीवन में आया RCM बिजनेस। तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ मौसी और अंकल के कि जो भी हूँ आज मैं उनके वजह से हूँ, क्योंकि वो मेरे सपोर्ट सिस्टम है। ये मेरी हम चारों बहनें हैं और ये तीन मेरे जीजा जी है। बड़ी बड़ी बहन का नाम सुषमा है, मैं दो नंबर Sarita Kamble, तीन नंबर स्नेहा और चार नंबर समृद्धि। ये मेरी सपोर्ट सिस्टम है, हमेशा मैं आगे बढ़ती हूँ तो इनका सपोर्ट हमेशा मेरे साथ रहता है। और मेरे जीजा जी भी हमेशा जीजा जैसे नहीं है, वो भाई जैसे हमें प्यार करते हैं और हमेशा सपोर्टिंग करते हैं हर जगह पे, हर सुख दुख में, हर जगह पे ये चारों जन मुझे सपोर्ट करते हैं। तो मैं इन सभी मेरे बहनों का भी बहुत बहुत धन्यवाद और thank you बोलना चाहती हूँ। और आप सभी को भी मैं लव you करना चाहती हूँ, मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ, आप हमेशा मेरे ऊपर ऐसा ही प्यार करें और आगे मैं बढ़ लेती हूँ। लाइफ पार्टनर, मेरे लाइफ पार्टनर है Raahul Kamble जी। मैं बहुत बहुत आपको दिल से गहराई से मैं राहुल सर आपको मैं बधाई देना चाहती हूँ और मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ कि हर लड़की का सपना होता है शादी के पहले कि राजकुमार हमारे जीवन में कैसे आए, ससुराल कैसे होगा, पति पत्नी का रिश्ता कैसे होगा, सपने पूरे होंगे कि नहीं होंगे, वो हमेशा मेरे दिल में रहता था। क्योंकि जब लड़की बड़ी होती है तो मन में तो ख्याल आते हैं और मेरे मन में भी मैं हमेशा ख्याल करते थे, क्योंकि मैं मिडिल क्लास फैमिली से मायके से बिलोंग करती हूँ। बहुत सारे सपने कभी कभी पूरे नहीं होते, कभी कभी पूरे होते, लेकिन शादी के बाद पूरे हुए ऐसा लगता है। लेकिन राहुल सर को मैं यहाँ आज नेशनल लेवल के ऊपर से यहाँ बोलना चाहती हूँ कि राहुल सर ने मुझे हमेशा सपोर्ट किया है, सुख दुख में लाभ दिया है और हर संघर्ष में उन्होंने मुझे साथ दिया है। ये Sarita Kamble पहले कुछ नहीं थी, एक साधारण लड़की थी, लेकिन उनके सपोर्ट के वजह से उन्होंने मुझे खिलाया पिलाया सिखाया। सर एक चीज उन्होंने मुझे बताई, मोबाइल कैसे ऑपरेट करना है, फोन कैसे ऑपरेट करना है, लैपटॉप कैसे ऑपरेट करना है। ना मुझे कभी स्क्रीन शेयर करना आता था, ना मैंने कभी लैपटॉप को छुआ था। मेरे घर में लगभग 12 साल से लैपटॉप राहुल सर यूज करे, लेकिन मैंने कभी उसको छुआ नहीं था। मेरे पास मोबाइल था और मोबाइल से मैं हर एक चीज करती थी। लेकिन राहुल सर का बहुत बहुत सपोर्ट है और हमेशा वो मेरे साथ में रहते हैं। मैं राहुल सर हीरो होना चाहिए तो राहुल जैसे होने चाहिए, मैं हमेशा बोलती हूँ, क्योंकि पिक्चर में बहुत सारे हीरो आते हैं, वो तुम दो मिनट के लिए दस मिनट के आते हैं, हाईलाइट हो जाते हैं, लेकिन मेरे जीवन का हीरो राहुल जी है। तो मैं राहुल जी आपको भी बहुत बहुत प्यार करती हूँ, धन्यवाद देना चाहती हूँ और आप मुझे ऐसे ही सपोर्ट कीजिए और मैं आगे बढ़ते रहूंगी। तो बहुत बहुत धन्यवाद। ये मेरा डायमंड काव्या, मुझे एक ही बेटा है दस साल का, और आज भी इसके बारे में आपको मैं बाद में कभी बताऊंगी, मुझे टाइम मिलेगा तो। जीवन में बहुत बड़ा संघर्ष किया है इसने भी और मैंने भी, क्योंकि ये मेरा मेरा बेटा आ, हमेशा सपोर्ट करता है। पहले मैं घर से बाहर निकलती, बैग भर के निकलती, तो उसको आठ दिन पहले मुझे कहा जाता था कि मुझे अभी यहाँ मीटिंग के लिए जाना है, लेकिन वो रोने लगता था। लेकिन मुझे ऐसा लगता था कि बच्चे अब रोएंगे तो चलेगा, लेकिन आगे जिंदगी में कभी रोने नहीं चाहिए। इसीलिए मैं उसको समझा के उसको प्यार दे के कुछ ना कुछ उसको गिफ्ट दे के मैं घर से बाहर निकलती। लेकिन आज वो मुझे और राहुल जी को हमेशा सपोर्ट करते हैं। हम दोनों भी हमेशा टूर पे रहते हैं, दोनों कभी एक साथ जाते हैं। तो ये मेरा काव्य छोटा है लेकिन पूरा संभाल लेता है, चार चार पांच पांच दिन वो मेरे सासू माँ के साथ रहता है घर पे, लेकिन अभी डिस्टर्ब नहीं करता ना अभी रोता है, क्योंकि वन पीएम के माध्यम से उसको हमेशा समझ में आया कि मम्मी एक बजे का प्रोग्राम अटेंड कर रही है, मम्मी को बाहर जाना पड़ेगा। और आदरणीय गुरुदेव बीसी सर की भी बातें वो सुनता है। आप सभी अपराजिता को मिला है, बड़े बड़े प्रोग्राम में आए कि उसके मम्मी पापा क्या काम कर रहे हैं, उसको प्राउड फील हो रहा है। वो अभी भी मुझे, मैं उसको कभी पूछती हूँ कि बड़े होके तुझे क्या होना है, तो वो बोलता है कि बड़े होके मुझे आरसीएम में बिजनेस में काम करना है और इसमें ही मैं मेरी जिंदगी पापा जैसे और मम्मी जैसे काम करूंगा। तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ। काव्य मेरी सपोर्ट सिस्टम है, ज्यादा से ज्यादा इससे मुझे सपोर्ट मिलता है क्योंकि ये हमेशा मोटिवेशन करता है और हमेशा आजकल के बच्चे आप सभी को पता है कि बहुत सारे एक्टिव है, उनको तुरंत हर एक चीज समझते हैं। तो काव्य मैं भी आपको I love you कहना चाहती हूँ, आप ऐसे मुझे साथ दे, आपकी मम्मी पापा बहुत बड़े होने वाले हैं। Thank you very much. ये मेरी सासू माँ है, सासू माँ के बारे में भी बताना चाहती हूँ। आज इनकी एज 65 अबव है, लेकिन हमेशा मेरा साथ देते हैं। आज हम दोनों भी फील्ड वर्क जाते हैं, घर से चार चार पांच पांच दिन बाहर जाते हैं तो पूरा घर संभालते हैं, आ, खाना पीना भी बनाते हैं, हर एक चीज वो बनाते हैं और सपोर्ट सिस्टम मेरी है। काव्य को भी संभालते हैं, पूरे फैमिली को संभालते हैं। जब तक मैं नहीं आऊंगी तब तक वो पूरा हैंडल कर लेते हैं, ताकि मुझे कभी उन्होंने फोन नहीं किया कि आप नहीं है तो ये घर में ये प्रॉब्लम हो गई, नहीं, ये पूरा सपोर्ट, मतलब सासू माँ भी होनी चाहिए तो माँ जैसी होती है, माँ का प्यार उन्होंने मुझे हमेशा दिया है। तो मेरे सासू माँ को भी मैं I love you कहना चाहती हूँ कि आप ऐसे मुझे सपोर्ट करें, आपकी बहू हंड्रेड परसेंट आगे बढ़ेगी, आपका बेटा और आपकी बहू, और मैं तो बेटा और बहू नहीं करती हूँ, मैं तो आपकी बेटी हूँ। तो बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ और आपको भी I love you बोलना चाहती हूँ। ये मेरी पूरी फैमिली है, इसमें मेरी ननंद है, आ, उनके बारे में बताना चाहती हूँ। एक बड़ी बहन जैसी वो हमेशा मुझे सपोर्ट करती है। आ, वो रहती है कर्नाटक में, उनको मुंबई ज्यादा आना नहीं मिलता है, लेकिन वो हमेशा मुझे सपोर्ट करती है, कॉल करती है। बहन होती है तो ऐसी होती है। ये मेरे जेठ जेठानी है और उनकी पूरी फैमिली है, मेरी पूरी फैमिली है कांबले परिवार का। तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ उन सभी साथियों को। ये मेरे मामा ससुर है, आपको आश्चर्य होगा कि ससुराल में भी मामा ससुर जी का प्यार मिलता है क्या, लेकिन मुझे कभी इस घर में आने के बाद, ससुराल में आने के बाद मुझे कभी एहसास नहीं हुआ कि मैं एक बहू हूँ। मुझे हमेशा सपोर्ट था, मैं एक बेटी हूँ और मेरे तीनों मामा ससुर जी ने मुझे हमेशा सपोर्ट किया, उनकी बेटी कहा है। और मुझे अभी भी बोलते ना कि ससुराल से हमेशा बोलते हैं कि आगे मत बढ़ो, यहाँ मत जाओ, वहां मत जाओ, बहू ऐसे करेगी, वही वैसे, ऐसा मुझे कोई ऐसा कोई परेशानी नहीं। मुझे हमेशा बोलते हैं कि आज वहाँ है, कल तू वहां जा, मतलब ये मेरा पूरा फैमिली का सपोर्ट है। तो मेरे मेरे सभी मामा ससुर जी को भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आप ऐसे ही मेरे ऊपर सहयोग रखे और सपोर्ट में करते हो। अवर सपोर्टिंग सिस्टम, मेरे सपोर्ट सिस्टम है हमारे प्रेरणा देव स्तोत्र एवं आदरणीय गुरुदेव टीसी सर, आदरणीय गुरुदेव बीसी सर और हमारी सबकी प्यारी बहना प्रियंका मैडम के लिए एक जोरदार वाली ताली होनी चाहिए कि जो भी है आज जो हम RCMAbhiyan में काम कर रहे हैं ये तीन व्यक्तियों की वजह से कर रहे हैं, क्योंकि ये है इसलिए हम है। और हम बहुत सामान्य घर से है, हम सामान्य परिवार से है, लेकिन हमें पता नहीं था कि हमारा जीवन कैसे बढ़ेगा। लेकिन ये तीन जनों ने, ये तीन हीरे हैं, ये तीन डायमंड है, इन्होंने सोचा और हम आज सर्वसामान्य लोग जो मिडिल क्लास के लोग हैं, हम सब RCM परिवार का हिस्सा बने। नहीं तो हमारा परिवार यही होते हैं, दो बच्चे, दो पिता पत्नी और हमारी पूरी फैमिली, उसके बगल से हम बाहर निकलते नहीं, लेकिन RCM परिवार हमारा पूरा परिवार है। तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ TC sir, BC sir, Priyanka madam को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ। और ये मुंबई में हुआ था प्रोग्राम और मुझे रूबरू उनको मिलने का मौका मिला, स्टेज पे सम्मान करने का मौका मिला। ये पूरी अपराजिता टीम को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, दिल से गहराई से मैं आपको नमन करती हूँ गुरुदेव, क्योंकि आप हो इसलिए हम सब है। तो thank you, thank you very much. Our mentor, मेरे मेंटर मिस्टर और मिसेस राजाराम सारंग जी हमेशा सपोर्टिंग करते हैं। आज उनके मोबाइल भी मेरा नाम सेव है, जब भी मैं उनको कॉल करती हूँ, बेलो बेटा सरिता जी कैसे हो आप, ऐसी बातें करते हैं। तो गुरु होने चाहिए तो राजाराम सर और मैडम जैसे होने चाहिए। तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ, क्योंकि आप सभी के सपोर्ट के वजह से हम सब आगे आ रहे हैं। और, अ, मिस्टर और मिसेस महावीर सारंग जी, इनके बारे में मैं बहुत बताना चाहती हूँ। मैंने उनको जब पहली बार मिली थी, क्योंकि मुझे भाई नहीं है, और मैंने उनको पहला शब्द किया था कि महावीर भाई जी सर, तो मैंने उनको बाद में बोला, और हमेशा उन्होंने बहन जैसा मुझे प्यार किया। और आज भी मैं कभी मुंबई में आई तो मैंने उनको बोला कि आपकी बहन का घर आपके लिए हमेशा खुला रहेगा और आप मेरे घर पे आइए। और लगभग दो बार मेरे घर पे सर आए हैं, भाई आए हैं। तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ महावीर सर का और, अ, दीदी का कि आपने हमेशा हमें ऊपर सपोर्ट किया है। आप हमारे मेंटर है, आप हमारे गुरुदेव है और आपके सानिध्य में हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। मिसेस और मिसेस जय नारायण कुकना जी, इन
कैरी ऑन करिए सरिता जी, बहुत बढ़िया कर रहे हैं। मैं अभी रेलवे स्टेशन पे हूँ, बहुत शानदार, जानदार, जबरदस्त मैं सुन रहा हूँ पूरी meeting. Thank you.
Yes yes, thank you, thank you sir. Jai Narayan Kukna ji के लिए मैं भी उनके बारे में भी बताना चाहती हूँ। जब पहली बार जय सर मुझे मिले थे, उन्होंने बहन करते बोला था, सरिता बहन कैसे हो। तो ये पूरा परिवार ऐसा है, ऐसी सिस्टम है कि ये दुनिया में कहाँ भी नहीं हो सकता, ऐसी सिस्टम, ऐसा परिवार कहाँ भी नहीं हो सकता। तो जय भाई ने भी और मंजू दीदी ने भी हमेशा मुझे सपोर्ट किया है।
और हमेशा मुझे सपोर्ट करते रहेंगे, मुझे पूरा विश्वास है। और बहुत बहुत धन्यवाद, ये मेरे अपलाइन में आते हैं। और मनोज बजाज जी और नीरू बजाज जी का भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं। उन्होंने मुझे पहली बार 2013 में मेरी ज्वाइनिंग होने के बाद मेरे घर पे मनोज बजाज जी आए थे और उन्होंने बोला था कि सरिता जीवन में बहुत बड़ा संघर्ष है, लेकिन एक दिन आप चांदी के थाली में खाना खाएँगे और वो दिन अब आए हैं। उनका सपना पूरा हो रहा है और मेरा भी सपना पूरा हुआ है। उन्होंने तभी कुछ नहीं था, जब मैंने ज़ीरो से स्टार्ट किया था, उन्होंने तब बोला था कि आपके जीवन में चांदी के चमचे में आप खाना खाएँगे और हंड्रेड परसेंट आज Star_Emerald लेवल पे इनकम आ रही है, हर एक ले काम बढ़ रहा है, हर परिवार बढ़ रहा है, हर एक चीज अच्छी हो रही है। तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ। अब आ रहे हैं मेरे मेंटर, मेरे गुरुदेव राधेश्याम सुतार जी, ये भी मेरी अपलाइन में है। और राधे भाई मतलब मेरे सगे भाई जैसे मुझे हमेशा प्यार करते हैं, सपोर्ट करते हैं। जब शुरू में ज़ीरो से मैंने काम किया तब से वो मेरे घर में आते हैं, हमेशा मुझे सपोर्ट करते हैं और हमें दोनों को भी परिवार का हिस्सा बन चुके हैं। तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ। और मेरे मेंटर, मेरे गुरुदेव, मेरे पति, मेरे आदर्श Raahul Kamble जी का मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ, क्योंकि आज उनके वजह से Sarita Kamble है। तो मैं राहुल सर को भी बहुत बहुत धन्यवाद और प्यार देना चाहती हूँ कि आज आप हो इसके लिए Sarita Kamble जी है। और ये पूरे हमारी कोर लीडर है, इनका सभी का भी मैं बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ, क्योंकि ये हमेशा माहौल बनाते हैं। लीडर्स हमारे मुंबई में आते हैं, हर हर जगह पे जाते हैं, तो ये जब मीटिंग करते हैं, ये जब सेमिनार करते हैं, तब हमें हौसला बनता है, हम आगे बढ़ते हैं। और एट पी एम के प्रोग्राम में भी हम रोजाना आते हैं, क्योंकि हमें यहाँ सीखने का मौका मिलता है। तो सभी कोर लीडर भाइयों का मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ, इनके लिए भी एक जोरदार वाली ताली होनी चाहिए। अब ये अपराजिता टीम, ये अपराजिता टीम देखने के बाद मेरा दिल बड़ा खुश हो जाता है कि ये 28 नवंबर का जो प्रोग्राम हुआ था, हमें कभी स्टेज नहीं मिला था, स्टेज तो मिलता था लेकिन छोटे मोटे स्टेज पे हम जाते थे, बात करते थे, लेकिन सर ने हमें सपना दिखाया, संकेत सर, संकेत भाई ने हमें विजुअलाइजेशन किया और अभिषेक भाई ने हमें बताया कि नहीं आप कर सकते हो, कर सकते हो। और हमने ये साबित किया अपराजिता टीम के कि 28 नवंबर के प्रोग्राम में हम सब महिला, हम सब अपराजिता स्टेज पे जाके हमें तो मान सम्मान जो मिला वो बहुत कुछ मिला है। तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ पूरी अपराजिता टीम को और हमारे ब्रांड एम्बेसडर नीरा भाभी और कल्याणी दीदी का मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ। भाभी होनी चाहिए तो ऐसी होनी चाहिए और ननंद होने वाली चाहिए तो सरिता जैसी होनी चाहिए, क्योंकि हमारा परिवार है और हम एक दूसरे से जब प्यार करेंगे तो रिलेशन बहुत पक्का हो जाता है। कल्याणी दीदी को मैंने कभी नहीं देखा था, ना उनका कभी नाम सुना था, लेकिन वन पी एम में आने के बाद उनके साथ इतना बात करने का मौका मिला, उनका बर्थडे सेलिब्रेशन करने का मौका मिला, उनको विजेता दिन को मैंने इन्वाइट किया तो वो विजेता दिन के लिए भी मुंबई आई थी और उनके साथ मुझे तीन दिन मुंबई घूमने का भी मौका मिला। इतनी साधारण है हर में कोई भी कोई प्रॉब्लम हो जाए, हर दिन दिन में कोई भी प्रॉब्लम हो जाए तो उनके पास तुरंत उसका सॉल्यूशन रहता है, जवाब रहता है कि ये नहीं तो वो। ये हमेशा हमारी ऐसी कल्याणी दीदी है। तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ दोनों का भी। ये पूरी हमारी अपराजिता टीम है। क्षमा याचना मैम को भी मैं कभी ना मिली थी, ना कभी मैंने उनको देखा था, लेकिन वन पीएम के माध्यम से उनका मुस्का हंसता मुस्कुराता चेहरा हमेशा मेरे आंखों के सामने आता है और मुस्कान होती है तो ऐसी होती है। और उनको भी मैंने इन्वाइट किया था मुंबई के प्रोग्राम में, तो वो भी आई थी। तो मैं बहुत बहुत क्षमा मैम को, क्षमा मैम के साथ मुझे चाय पीने का भी मौका मिला था। जब वो पुणे से आ, उनकी फ्लाइट पकड़ने के लिए जाए थे तो सुबह सात बजे भी उनको साथ मौका मिला था। सरोजनी मैडम की बात क्या कहे, पहले से हम एक दूसरे को जानते हैं, लेकिन वन पीएम में आने के लिए उन्होंने लगभग मुझे आठ बार कॉल किया कि सरिता मैडम आपकी स्टोरी होनी चाहिए, लेकिन मैंने उनको हाँ आज नहीं कल, कल नहीं परसों तरसों ऐसे बोल बोल के, लेकिन मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ सरोजनी मैडम, क्योंकि आपके वजह से मैं आई हुई इस वन पीएम के प्रोग्राम में और आपने मुझे बुलाया, इसलिए मैं आज हूँ। नूतन मैडम के बारे में क्या क्योंकि सोल की मास्टर है और उनके साथ मैं जब बात करती हूँ तो सॉफ्ट, एक सॉफ्टनेस मन में आता है और हमेशा हंसता मुस्कुराता है। संध्या दीदी के बारे में क्या, एक लीडर है, हाँ हम करेंगे, I am a leader, I am a leader, ऐसी डैशिंग वाली बात आते तो उनसे भी मैं कुछ बहुत सीखती हूँ। शीतल मैडम पुणे महाराष्ट्र से है तो मराठी मराठी है तो जान आ जाती है, बहुत अच्छा लगता है। और शीतल मैडम को भी मिलने का मुझे मौका मिला, उनको भी मुंबई में इन्वाइट किया था। उसके बाद चंदना चौधरी मैडम को हमेशा एक दूसरे को मिलते थे, मुंबई में रहते थे, हाय हेलो करते थे, जय आरसीएम, उसके ऊपर कोई बात नहीं होती थी, लेकिन एवरीडे वन पीएम माध्यम के माध्यम से उसके साथ बात नजदीक हो गई, बात करने का बड़ा मजा आ रहा है। अभी भी फोन कभी करेंगे तो आगे बढ़ रहे हैं। जमीला मैडम की बात क्या करें, जमीला मैडम की नागपुर में जो प्रोग्राम हुआ था विजेता दिन, उनके घर पे जाने का मुझे मौका मिला, रहने का मौका मिला। बहुत शानदार है, इतनी स्वीट है, इतनी प्यारी वाली है कि एक बहन होती है तो जमीला मैडम जैसी होती है। वो पहले कभी नहीं बोलती थी, लेकिन आज इतना बोलती है कि पूछो मत। तो आपका भी प्यार हमें मिला। ये Sarita_Kamble आपके सामने है और मैं इस टीम का हिस्सा हूँ, तो सरिता आपको भी प्राउड फील हो रहा है कि मैं थैंक यू वेरी मच. और मधु सुधी के मैडम को मैं बहुत सारी लीडर होना चाहिए तो ऐसे होने चाहिए, यंग लीडर्स, हमारे बच्चों के ऊपर भी अच्छे संस्कार होगा। मैं अभी भी यूट्यूब पे मधु मैडम का उनका फोटो दिखाती हूँ, बच्चों को बोलती हूँ कि आप आपको भी ऐसा बनना है। तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ अपराजित टीम का प्यार और सम्मान भी सरोजनी मैडम। जब मैं लखनऊ में गई थी, लखनऊ से मुंबई आ रही थी, मेरी लगभग आठ दिन की टूर थी और मैं लखनऊ स्टेशन से मुंबई आ रही थी, तब मुझे सरप्राइज मिला। सरोजनी मैडम मुझे मिलने के लिए आए, उन्होंने मुझे पनीर पराठा खाने के लिए भी चीज लाए और वहां का लखनऊ का जो प्यार भरा वो मिठाई होती वो भी लाए और उसके साथ सरप्राइज गिफ्ट मैंने नहीं देखा था। मैं जब ट्रेन में चढ़ी उसके बाद मैंने निकाला तब मुझे सरप्राइज गिफ्ट मिला। उन्होंने मुझे RCM की कुर्ती भी मुझे गिफ्ट किया। तो ये प्यार होता है अपराजिता का प्यार, और अपराजिता का प्यार हमेशा ऐसा रहेगा। ये प्यार आपको कहाँ नहीं मिलेगा, ये प्यार सिर्फ आपको RCM परिवार में मिलेगा और, और एक स्पेशल प्यार आपको मिलेगा अपराजिता टीम में। तो आप सभी को निवेदन करती है, जल्द से जल्द आप अपराजिता टीम में शामिल हो। और सरोजनी मैडम बहुत बहुत thank you, love you ma'am. और अब हमारे मेंटर अभिषेक भाई और भाभी को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ। ऋषि कपूर जैसे लगते हैं जब भी मैं उनको देखती हूँ तो पूरी फैमिली एकदम भावुक है बहुत, क्योंकि बीसी सर ही इतने इमोशनल है, इतने भावुक है, इतने प्यार करते हैं, तो भाई का भी प्यार हमें मिला है। जब भी मैं उनके साथ कभी मैं ना मिली थी, लेकिन 28 तारीख के प्रोग्राम में मुझे मिलने का मौका मिला और जब मैं उनसे मिली तो उन्होंने मेरी बात कहा कि पापा जी आपके बारे में हमेशा बात करते हो, तो मुझे प्राउड फील हुआ कि गुरुदेव तो मेरे बारे में बात करते, लेकिन भाई के मुख में भी सरिता जी का नाम आया, तो मैं बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ। और जीवन में भाई होना चाहिए तो अभिषेक भाई जैसे होना चाहिए और भाभी होना चाहिए तो इन दोनों जैसे होना, तो इन दोनों के लिए भी जोरदार ताली होनी चाहिए। गामा ओरिजिनल से ईशा मैडम का मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ, क्योंकि मैंने टारगेट पूरा किया, उनके साथ रूबरू फोटो निकालने का मौका मुझे मिला। और आज ये Sarita_Kamble ना गामा के ऊपर काम कर रही थी, ना किशोर के ऊपर काम कर रही थी, लेकिन राहुल सर के साथ जोड़ती थी, हमेशा प्रोग्राम में जाती थी। लेकिन 1 पीएम के माध्यम से मैं आगे आई, ट्रेनर ने मुझे सब कुछ सिखाया, जैसे निधि मैडम, दिव्या मैडम, उनके वजह से मैंने मेरा टारगेट पूरा किया और आज मैं गामा प्रोग्राम में पहुंच गई। और अभी तो असली मंजिल पाना बाकी, अभी तो इरादों का इम्तिहान बाकी है, अब तो तोली है मुट्ठी पर जमीन, अभी तो पूरा आसमान बाकी है। ये मैंने मेरे घर पे हमेशा जब त्योहार होता है तो मैं आरसीएम की रंगोली निकालती हूँ। ये बहुत सारे स्लाइड मैंने आपके साथ आज निकाली हूँ। और पूजा आपको करना है, हर दिवाली में लोग सोना की पूजा करते हैं, चांदी की पूजा करते हैं, लेकिन मैं सोना चांदी को महत्व नहीं देते। जिंदगी सोने से और चांदी से नहीं बनती है, जिंदगी बनना है तो आरसीएम के प्रोडक्ट से बननी चाहिए। और मेरा पहला सपना है कि भगवान के मंदिर में होने चाहिए तो आरसीएम के प्रोडक्ट होने चाहिए। तो मैं आरसीएम को भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, टीसी सर को, बीसी सर को, प्रियंका मैडम को बहुत बहुत धन्यवाद है, क्योंकि इतने अनमोल चीजें, इतने अनमोल प्रोडक्ट हमारे पास दिए और शुद्ध शाकाहारी प्रोडक्ट हमारे बीच है। क्योंकि मैं भी एक शुद्ध शाकाहारी लड़की हूँ, ना मैं मांसाहारी को देखा ना कभी उसको छुआ है। तो बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ। पूजा होनी चाहिए तो घर में प्रोडक्ट की होनी चाहिए। उसके बाद मैंने गामा ओरिजिनल में आ, काम किया है, हर जगह पे मैंने प्रोडक्ट सेल किया है। सब्जी मंडी में भी मैंने गामा ओरिजिनल के प्रोडक्ट सेल किए, ट्रेन में भी मैंने छोड़ा नहीं है, ट्रेन में भी मैंने गामा ओरिजिनल के प्रोडक्ट शेयर किए। ये मेरी मीटिंग हो गई थी 19 जनवरी को, जब से 1 पीएम के माध्यम से आ रही हूँ, उस तरफ से जब मैं आगे बढ़ रही हूँ और हर जगह पे मेरी मीटिंग हो रही है। तो ये मेरी होम मीटिंग भी है, हर जगह पे जाके मैं प्रोग्राम करती हूँ। ये सेलिब्रेशन हो रहा है हर जगह पे, welcome to seminar, हर जगह पे मान सम्मान मिल रहा है, हर एक चीज हमें मिल रही है। तो मैं बहुत बहुत टीम यूनिक क्रिएशन के माध्यम से आप सभी भाई बहनों का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ। हर जगह पे लक्ष्य को पाने के लिए यदि ये अधियम हम तन मन और धन लगा देते हैं। तो सच कहता हूँ दोस्तों, कुंडली के सितारों भी अपनी जगह बदल लेते हैं। और मैंने रैपिड पीक्यूसी का भी पूरा एक सेशन पूरा किया था। 156 रैपिड पीक्यूसी में मैंने कभी काम नहीं किया था, आपको बोला था मैं सिर्फ पाउडर और लिपस्टिक लगाती, उसके ऊपर मैंने कभी ना आरसीएम के की सोल के प्रोडक्ट को देखा था। लेकिन जब से 1 पीएम में आने के बाद मैंने टारगेट लिया कि मेरे टीम से लगभग रैपिड पीक्यूसी में 156 लोग होंगे और लगभग वो सब साथी आज है। सेलिब्रेशन करना चाहती हूँ मेरे में खुद का Star_Emerald जब मेरी पिन आई और कोविड का टाइम था तो मेरी पूरी टीम मेरे घर पे आई और उन्होंने मुझे सरप्राइज दिया और ये पूरे फोटो सेशन आपके सामने है। ऐसा तिलक लगाया, सभी भाई मेरे घर पे आए थे, सबने तिलक लगाया, गिफ्ट दिया। और ये भीलवाड़ा में पावन धरती के ऊपर मेरा प्रोग्राम हुआ था, वहाँ सेलिब्रेशन हुआ था। तो बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ। ये गिफ्ट मुझे टीम से मिला था और ये आज गिफ्ट मेरे घर में लगा हुआ है। मैंने आपको पहले बोला, मेरे घर में कोई, मैंने कुछ नहीं किया है। मेरे घर में सिर्फ एक डिस्प्ले वॉल है और एक कोच है, उसके अलावा R C M, R C M, R C M, R C M ही है। और ये मुंबई विजेता दिन बना था, गुरुदेव का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ ये पूरी टीम। और हमेशा राहुल सर मुझे स्टेज पे ऊपर बुलाते थे, लेकिन इस प्रोग्राम में मैंने राहुल सर को स्टेज पे बुलाया। ये मेरा सपना था कि कभी मैं भी लीडर बनूं और मैं भी राहुल सर को कभी बुलाऊं। और ये पूरा विजेता दिन है, आप सब देख लीजिए कि ये इतना बड़ा अच्छा माहौल था। उसमें शमा मैम थी, संध्या मैडम थी, शीतल मैडम थी, कल्याणी मैडम थी, बहुत सारी अपराजिता की पूरी टीम, जमुना मैडम थी, इतना लंबे से प्रवास करके भी वो आई थी। तो आप सभी का मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ। ये हमारी कल्याणी मैडम को हम सब ऊपर लेके गए थे स्टेज के ऊपर, तो उन सभी का मान सम्मान भी इस बार मुझे करने का मौका मिला। My dream मेरी ड्रीम थी, क्योंकि मैंने पहले ही बोला था कि मैं मिडिल क्लास की हूँ और मैंने लगभग शादी होने के बाद 12 साल तक मैं रेंट पे रही हूँ, ना मेरा खुद का घर था ना मेरी गाड़ी थी। लेकिन इस आरसीएम परिवार का हिस्सा बनने के बाद इस सिस्टम इतनी मजबूत है कि मैंने जो सोचा था कि टू बी एच का घर मुंबई में लेना है, और वो मैंने कोविड में लिया। और उसके दो एक साल बाद मेरी ड्रीम कार थी कि एक घर के नीचे एक गाड़ी होनी चाहिए, और इस गाड़ी का आ, welcome भी आदरणीय गुरुदेव बीसी सर के माध्यम से 10 सितंबर को हुआ था। तो बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत सारे सपने हमारे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। My team, मेरी टीम का नाम टीम यूनिक क्रिएशन है। आ, इसमें ये सब आ, मेरे टीम के पिलर है, ये लीडर है, ये जिम्मेदार लीडर है, क्योंकि आज जो Sarita_Kamble और Raahul Kamble है ये आगे बढ़ रहे हैं, इनके वजह से बढ़ रहे हैं कि बिल्ड और टीम बहुत मजबूत है। ये मनोज मोरे जी, दीपंकर दास जी, पूजा चंद्रा जी, जितेंद्र चौरसिया, सुनील रटाटे जी, तेज बहादुर जी, शुक्ला जी, मोहन धोंगड़े जी, ये सभी साथी, नाइक जी, मुरारी जी, दत्ता जी, ये पूरे साथी मेरे क्या है, लीडर्स है। तो ये जिन साथियों ने, मैंने किसी के फोटो आज नहीं लगाए हैं क्योंकि बड़ी टीम है, कोई नाराज नहीं होना चाहिए, इसलिए सभी साथियों को एक रिक्वेस्ट निवेदन करती हूँ कि जिन साथियों ने पंद्रह सौ पीवी किया है उन सभी साथियों को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ। अढ़ाई हजार पीवी किया है उन सभी साथियों को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ। पांच हजार पीवी किया है उन सभी साथियों को मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ। दस हजार पीवी किया है उन सभी साथियों को मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ। और जो हमारी जनवरी महीने में नई पिन आई थी, स्टार पिन आई थी, सुभाष जी के लिए मैं जोरदार ताली बजाना चाहती हूँ, इनका welcome करना चाहती हूँ कि उन्होंने टारगेट लिया और आज स्टार पिन उनकी आई। दिसंबर महीने में तेज बहादुर और उनकी पूरी फैमिली को मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ, बिग बिग कॉन्ग्रेचुलेशन देना चाहती हूँ क्योंकि उनकी पल पिन आई है। बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ प्रदीप सर और उनकी पूरे फैमिली को, क्योंकि टीम यूनिक क्रिएशन के माध्यम से हमारे टीम का नाम टीम यूनिक क्रिएशन है। उन सभी साथियों को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ। Thank you very much. आप सभी साथियों ने मेरी बात सुनी, बहुत बढ़िया लगा, बहुत बहुत थैंक यू वेरी मच. आदरणीय गुरुदेव बीसी सर का बहुत धन्यवाद, राहुल सर का बहुत धन्यवाद और पूरी पूरी फैमिली का धन्यवाद और टीम यूनिक क्रिएशन के सभी साथियों का और सभी अपराजिता का धन्यवाद। Thank you, thank you very much. Over to Sarojini ma'am.
Thank you, thank you, thank you so much Sarita ma'am. बहुत ही शानदार सेलिब्रेशन आपने दिखाया हम बहनों को और भाइयों को। वाकई में सक्सेस सेलिब्रेशन होना चाहिए तो ऐसा ही होना चाहिए, और ये RCM का है तो बहुत ही शानदार रहा। और आज हमारे बीच में सरिता मैम के डर को भगाने के लिए, सरिता मैम पहले उनके शब्दों में आपने सुना कि उन्होंने डर को भगाया है तो वन पीएम के माध्यम से भगाया है, इस प्लेटफॉर्म से भगाया है। तो आज हमें वन पीएम को देने वाले और हम सबके प्रेरणा स्रोत, हम सबके आदरणीय माननीय बीसी सर हमारे बीच में है, तो हम आप सबकी जोरदार तालियों के BC sir को इनवाइट करेंगे।
Most welcome Gurudev, most welcome.
प्लीज welcome sir, बहुत बहुत आपका
Most welcome Gurudev, most welcome. Welcome Gurudev.
Welcome sir, welcome, बहुत बहुत स्वागत है।
Welcome sir, welcome.
Welcome Gurudev, most welcome Gurudev, स्वागत है।
Thank you sir, thank you, thank you so much, thank you.
Most welcome Gurudev, most welcome.
सबसे पहले तो बिल्कुल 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 सबसे पहले तो मैं किन शब्दों में आभार प्रकट करूं, धन्यवाद प्रकट करूं, शुक्रिया अदा करूं, बधाई दूं, मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि किन किन को दूं, किस किस को नहीं दूं। मैं पूरी की पूरी अपराजिता टीम को इस शानदार प्रेजेंटेशन के लिए, शानदार कार्यक्रम के लिए बहुत दिल से, मतलब जिंदगी में इतनी खुशियां देखने को मिले, काश ऐसे प्रोग्राम रोज चलते रहे और इसी तरह से हम अपने आप को गदगद करते रहें। ऐसी दिल से बहुत प्यार भरी जो अरमान उठते हैं इस तरह के प्रोग्रामों को देखने के बाद। और मैं तो यही चाहूंगा कि ये जो प्रोग्राम है आज जिस खूबसूरत तरीके से सरिता ने इसको प्रेजेंट किया और इसका प्रेजेंटेशन बनाया। प्रेजेंटेशन बनाने में तो खैर राहुल का हाथ था, ये तो मैं समझ जाता हूँ, क्योंकि राहुल का प्रेजेंटेशन मैं देखता रहता हूँ तो मेरे को उसकी छाप पता चल जाती है। लेकिन सरिता ने जिस खूबसूरत तरीके से उसको प्रेजेंट किया वो काबिले तारीफ है। और मेरे दिल की इच्छा और मेरे दिल का अरमान तो यही है कि आप सभी मिलकर उन अड़चास करोड़ महिलाओं तक हमें ये प्रेजेंटेशन पहुंचाना चाहिए कि आपको भी ऐसी जिंदगी चाहिए तो आ जाइए RCM में। RCM उनको प्लान देखने से समझ में नहीं आए, प्रोडक्ट देखने से समझ में नहीं आए, अभियान देखने से समझ में नहीं आए या कुछ और देखने से समझ में आए नहीं आए, लेकिन सरिता का प्रेजेंटेशन देखने से उनको लगेगा कि क्या करें। मैं तो सोचता हूँ कि कई बार हो सकता है कोई फिल्मी सितारे भी मैदान छोड़कर आ जाए कि हमें तो फिल्मों में नहीं सितारा बनना है, सरिता की तरह से सितारा बनना है। तो बिल्कुल बहुत अच्छा, बहुत मतलब मैं जितनी बधाई देनी चाहिए उससे हजार गुना पदम गुना बधाई देना चाहूंगा। और एक बात मैं सरिता के व्यक्तित्व की आप सबको कहना चाहूंगा, हर व्यक्तित्व की अपनी गरिमा होती है, हर व्यक्तित्व की अपनी खूबसूरती होती है। और इस प्रोग्राम के माध्यम से जो 821 जो बैठे हैं और जो यूट्यूब पे सुनेंगे, मैं उन सबको एक निवेदन करना चाहूंगा कि आपकी छोटी छोटी आंखों में बड़े बड़े सपने बनाइए, अपनी छोटी छोटी आंखों में बड़े बड़े सपने बनाइए और अपने बनाइए। अगर आपकी छोटी छोटी आंखों में बड़े बड़े सपने बन जाएंगे तो एक दिन एक दिन इतिहास में आपके अपने पन्ने बन जाएंगे। आंखों में या तो डर रह सकता है या सपने रह सकते हैं, दोनों में से एक ही चीज रह सकती है। जिनके पास सपने होते हैं उनका डर भागता जाता है और जिनके पास डर होता है उनके सपने भागते जाते हैं। इसलिए सपने बनाइए। हाँ, हो सकता है आपका परिवेश, आपकी पालना कुछ साधारण घरों में हुई हो, हो सकता है आप जब सपने देखो तो आपकी मम्मी ही आपको सपने ना देखने दे, पापा ना देखने दे, पति ना देखने दे, पत्नी ना देखना दे, दोस्त ना देखना दे, रिश्तेदार ना देखना दे, माहौल ना देखना दे। मतलब हो सकता है चारों तरफ कई बार लोगों को ऐसा परिवेश नहीं मिलता कि वो सपने देख सके, क्योंकि बाहर की दुनिया ही हमें रोक देती है। लेकिन मैं RCM के होने के बाद अपनी डंके के चोट पर अपने दिल पे हाथ रख के कहना चाहता हूं कि आप RCM के माध्यम से आप हर सपने को पूरा कर सकते हैं। और दुनिया में अगर करोड़ों लोगों को और पूरे भारत को और आपको भरोसा नहीं हो तो भी मुझे तो भरोसा है कि इस प्लेटफॉर्म और इस सिस्टम के माध्यम से आप अपने सपने पूरे कर सकते हैं। बस आप केवल मेरे भरोसे पर भरोसा करिए, एक दिन आपके भी सपने होंगे, आपकी भी कहानी बनेगी, आप ही की जुबानी बनेगी और इस तरह से हिंदुस्तान के जन जन तक वो कहानी पहुंचेगी। अब मेरे पास कहने को बहुत कुछ है, मेरे पास में सरिता के व्यक्तित्व को बताने के लिए बत्तीस पॉइंट है। अगर वो बत्तीस पॉइंट बताऊँगा तो पूरी ट्रेनिंग बन जाएगी। किस तरीके से सरिता स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव एटीट्यूड की मालिक है, किस तरह से सरिता खुद भी करने की क्षमता रखती है, टीम से करवाने की क्षमता रखती है, कैसे वो हार्ड वर्क करती है लास्ट मिनट तक, तब वो रैपिड पीक्यूसी जैसा बड़ा टारगेट पूरा कर लेती है, कैसे वो स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन की मालिक है। ऐसे बत्तीस पॉइंट मेरे पास है, लेकिन आज मैं उन पॉइंटों पे बात करूँगा तो बाकी जो हमारे सीनियर लोग हैं उनका मौका। लेकिन मैं तीन साधारण शब्दों में बताना चाहता हूँ और सभी अपराजिताओं से ये उम्मीद करता हूँ कि मैं वो तीन गुण जो है, जो आपको सही मायने में एक नेशनल लीडर बनने के लिए तैयार करती है, उसमें से पहला गुण है बोल्ड होना। ये प्रेजेंटेशन बंबई के प्रोग्राम में पहली बार मुझे पता चला कि सरिता सॉफ्ट ही नहीं है, बोल्ड भी है, इमोशनली नहीं है, वो बोल्ड होकर एक निर्णय ले सकती है और इतने बड़े प्रोग्राम को लीड कर सकती है। विजेता दिवस जैसे प्रोग्राम को लीड किया, लोगों ने कुछ सोचा, लोगों ने कुछ कहा, लेकिन मेरे को बहुत अच्छा लगा। एक लीडर का जन्म होता है ना तो एक देश का जन्म होता है, और सरिता बोल्ड है, लेकिन सरिता बोल्ड ही नहीं है, वो कोल्ड भी है। जब जरूरत होती है तो वो सारी आग को भी झेल लेती है और अपने आप को शांत रख सकती है, तो वो कोल्ड भी है। लेकिन सरिता कोल्ड ही नहीं, सरिता मोल्ड भी है। मोल्ड यानी जैसी परिस्थितियाँ हो उसमें अपने आप को ढाल लेना। और मैं आपको इतना बता देना चाहता हूं, जिसमें ये तीन गुण होते हैं, बोल्ड होना, साथ में जरूरत पड़ने पर परिस्थितियों के सामने कोल्ड होना, और परिस्थितियों के अनुकूल अपने को मोल्ड कर देना यानी मोड़ देना, वो उनकी जिंदगी रियल गोल्ड होती है। तो उसकी जिंदगी रियल गोल्ड बने और आप सब भी इस बोल्ड, कोल्ड और मोल्ड जीवन को अपनाकर आप सब रियल गोल्ड बने, ऐसी मेरी शुभकामना है। और आपने इस वन पीएम को पंख लगाए हैं, वन पीएम को ब्रांड बनाया है, और आज वन पीएम में जो स्टोरी का जो प्रेजेंटेशन आपने दिया है, वो मैं एक पल के लिए भी, मेरे को कोई बहुत जरूरी काम था तो मैंने सोचा कि मैं अपनी बात करके चला जाऊंगा, लेकिन एक पल के लिए भी मैं इस प्रोग्राम से हट नहीं पाया। मैंने सारे प्रोग्राम पोस्टपोन किए और सारा, और एक पल मतलब ए पलक मैंने इस प्रोग्राम को देखा है। और बिल्कुल मैं बहुत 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 ही अपराजिता टीम को और इस प्रोग्राम को, आप सबको, और सरोजनी मैडम जब बोलती है ना, मतलब जब उनका, मतलब मैं जितनी भी एंकरिंग सुनता हूँ ना, मैं जिनकी भी एंकरिंग कभी एट पी एम में सुनता हूँ, कभी वन पी एम में सुनता हूँ, जितना समय मिलता है मैं एंकरिंग सुनता हूँ।
एंकरिंग कमाल की होती है। मतलब आपकी एंकरिंग को दाद देनी पड़ेगी। बिल्कुल बहुत बहुत आभार और बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत बधाई। Thank you so much.
Thank you thank you so much Gurudev, आपका मार्गदर्शन मिला और आपने विशेष धन्यवाद दिया, विशेष बधाइयां दी सरिता मैम को। वाकई में बहुत ही शानदार आज का सक्सेस सेलिब्रेशन प्रोग्राम रहा। तो सरिता मैम आपको बहुत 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 धन्यवाद। आप इसी तरीके से आगे बढ़ती रहिए और हम आपका सेलिब्रेशन करते रहे और हम आप सबका सेलिब्रेशन देखते रहे। तो बहुत बहुत धन्यवाद गुरुदेव बीसी सर का भी, जो इन्होंने तीन गुणों की बात की। वाकई में सरिता मैम बोल्ड भी है, कोल्ड भी है और मोल्ड भी है, और बहुत सारे गुण मैंने देखे भी हैं, क्योंकि हम लोग एक ही टीम में हैं, हम सबके गुरुदेव एक ही हैं, तो हम हमेशा मिलते रहते हैं, देखते रहते हैं। तो thank you so much Sarita ma'am. और अब हमारे बीच में हम सबके गुरु, हम सबके प्रेरणा स्रोत और हम सबके अपलाइन माननीय आदरणीय महावीर सारन जी हैं और राजा राम सारन जी भी हैं। तो हम आपकी जोरदार तालियों के बीच में राजा राम सारन जी को इनवाइट करेंगे। Please welcome sir, please most welcome.
Most welcome Gurudev, most welcome.
Welcome sir, welcome sir.
Welcome sir, welcome.
Most welcome Gurudev.
Gurudev welcome, स्वागत है गुरुदेव।
Welcome Ji sir, ji sir.
Most welcome sir.
कमाल कर दिया आज तो, गजब कर दिया भाई। भाई साहब को मैं बधाई देना चाहूंगा, बीसी छाबड़ा जी को, जिन्होंने ये एक पीएम का प्रोग्राम महिलाओं के लिए किया। और पता नहीं मुझे क्यों लग रहा था कि लीडर इतना अच्छा सिस्टम के बारे में बात नहीं कर पाते हैं जितना लड़कियां करती है या महिलाएं करती है। और कौन कहता है कि बेटों की जरूरत है? सरिता मैडम बोलती है कि मैं अकेली हूँ, भाई नहीं है। कहाँ जरूरत है भाई की? ऐसे अगर कोई भाई बन जाए भाई बहनें, तो फिर भाई की जरूरत ही नहीं है। और मैं सभी महिलाओं को यहाँ पर धन्यवाद और बहुत बहुत बधाई देना चाहूंगा कि कमजोर नहीं है यहाँ पर कोई भी महिलाएं। ये प्रोग्राम देखने के बाद में भी जी को मैं सैल्यूट करना चाहूंगा। छाबड़ा जी जब भी कुछ करते हैं इतिहास ही बनाते हैं। ऐसे ऐसे महिलाओं को मैंने मजबूत होकर के कभी नहीं देखा। जब हम समाज में और परिवार में जाते हैं, महिलाओं से मिलते हैं, तो महिलाएं बोलती है कि हमें तो कुछ पता ही नहीं है जीवन कैसे चलेगा, हमें तो कुछ बताया ही नहीं उन्होंने कैसे क्या होगा। मगर यहाँ पर तो हर चीज के अंदर महिलाओं की जबरदस्त भागीदारी है। गजब का प्रोग्राम। आज मैं कहीं जाने वाला था, मेरा डॉक्टर का अपॉइंटमेंट था आज एक बजे का, उसको मैंने कैंसिल किया। मैंने कहा मैं दस से एक मिनट रहूंगा। और उसके बाद में जैसे चौके और सिक्के लगने शुरू हुए तो मेरे को लगा कि चलो अपॉइंटमेंट तो मिलेगा नहीं मिलेगा, कल भी मिल जाएगा, मगर ये प्रोग्राम बाद में नहीं मिल पाएगा। तो शानदार प्रोग्राम रहा आज का। और सरिता जी ने जिस तरीके से अक्सर बोलती रहती है ये गुड़िया कि भैया कैसे करना है, अब आप, मैं पूछूंगा आपसे कि मुझे कैसे करना है, क्योंकि आप जिस तरीके से काम कर रहे हैं ना, वो गजब का काम कर रहे हैं आप। सैल्यूट करता हूँ, इसी चीज की जरूरत थी। जिस तरीके से और जिस बारीकी से, जिस जिस माहौल से आपने जो चीजें रखी है ना, वो चीजें लोगों के दिलों में डायरेक्ट पहुंच जाती है। हम जब कोई बात शब्दों से कहते हैं तो लोगों के दिलों में नहीं जा पाती है, मगर जब बात नाभि से निकलती है ना तो सामने वाले के दिमाग तक जाती है। शानदार प्रोग्राम, सैल्यूट करता हूं और आदरणीय बीसीसी जी को बोलना चाहूंगा, सर गजब करते हैं आप। आप आपने एक ऐसी सेना तैयार की है जो अब कुछ भी करने के लिए तैयार है। बहुत बहुत बधाई हो। Thank you, नमस्कार।
Thank you, thank you so much sir. आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आज आप इस प्रोग्राम में आए और हम आपसे निवेदन करना चाहेंगे कि आपका फुल टाइम का हमें टाइम चाहिए इस प्रोग्राम में सर, कि आप आए और हमें मार्गदर्शन दें, क्योंकि हमारा ये मैका है तो मैके में मांगने की आदत तो है ही है। और सर हम आपसे निवेदन
अधिकार है आपका, ये अधिकार है सरोजनी मैडम, मांगने की नहीं है, अधिकार के साथ बोलो कि आपको रहना है। जैसे आज सरिता ने बोला कि आज आपको रहना है भैया, मैंने कहा आज मैं नहीं रह पाऊंगा, कि नहीं आज आपको रहना है, तो बात ही खत्म हो गई ना। इस, इस अधिकार के साथ में आप बोलो, हमेशा हाजिर रहेंगे आपके साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you Gurudev, thank you.
हम हम बहनों को बस आप इसी तरीके से मार्गदर्शन देते रहिए और हम बहनें आपको करके दिखाएंगी कि हाँ हम बेटे से ज्यादा कर और करके दिखा रहे हैं। जैसे कि आज सरिता मैम ने दिखा दिया कि बेटे से ज्यादा हम कर रहे हैं। तो thank you, thank you so much से सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और टाइम बहुत कम बचा है तो हम जल्दी जल्दी से हम सबके बीच में आ, star ruby core leader Mahavir Saran ji भी है, तो माननीय, आदरणीय, अनुकरणीय और हम सबकी जोरदार, आप सबकी जोरदार तालियों के बीच में इनवाइट करना चाहेंगे महावीर सारन जी को। Please welcome sir.
Most welcome Gurudev, most welcome.
Welcome
welcome Gurudev, बहुत बहुत स्वागत है गुरुदेव।
Most welcome sir, most welcome.
क्षमा मैम आप देख लीजिए सर है क्या?
सर शायद नहीं है क्योंकि उनकी ट्रेन है, ट्रेन चल
ट्रेन है तो निश्चित ट्रेन के अंदर है अभी।
ओके ओके, thank you. लेकिन सर ने बीच में ही सरिता जी को धन्यवाद दिया था, उन्होंने कहा था कि बहुत ही शानदार प्रोग्राम चल रहा है, तो सरिता जी आपको आ, सर की सर का धन्यवाद लेना चाहिए। वाकई में सर ने अपना काम किया है, हम सबको सिखा रहे हैं, वो डे बाय डे आगे बढ़ा रहे हैं और उनके मार्गदर्शन में हम सभी बहनें काम कर रहे हैं। तो आगे इसी कड़ी में हम इनवाइट करना चाहेंगे जिसको सरिता मैम ने बिल्कुल भाई की भाई कहा ही नहीं है, उन्होंने भाई माना भी है और वो भाई का फर्ज भी निभाते हैं। आप सबकी जोरदार तालियों के बीच में इनवाइट करना चाहेंगे राधे श्याम सुथार जी को। Please welcome sir.
Most welcome sir, most welcome.
Welcome भाई, welcome.
Thank you, thank you. मेरी सभी बहनों को बहुत बहुत धन्यवाद। और सरिता दीदी आपकी तो जितनी तारीफ करें उतनी कम है।
Most welcome,
क्या जोरदार प्रोग्राम लिया आपने। कई बार क्या अपन जब प्रोग्राम शुरू करते हैं या प्रोग्राम लेते हैं तो एक वो लय नहीं बनती कि कब क्या बोलना है कब क्या छोड़ना है, तो कई बार बीच में अपने को लास्ट में रह जाता है कि ये बोलना था और ये रह गया। लेकिन आपने जो प्रोग्राम मैंने शुरू से देखा बहुत ही लयबद्ध तरीके से लिया। और मुझे आज वो दिन याद है जब अपन पहली बार आपके घर पे थे, 10 जनवरी 2013 की वो बात है।
जब आपकी ज्वाइनिंग फ़ीड हो रही हो रखी थी, हो रही थी और हम आपके घर पे थे और शुरुआती एक साल तक खूब हमने साथ में बिज़नेस को एंजॉय किया, खूब सारे घूमे, बिज़नेस को बढ़ाया, टीम को बढ़ाया, लीडर्स को बढ़ाया, मुंबई को खड़ा किया। और मुझे वो दिन याद है जब बिज़नेस को हमने रीस्टार्ट किया था तो उस समय कोई नहीं कर रहा था ज्यादातर लोग। तो सरिता ने उस समय एक बात बोली थी कि भैया कोई करे नहीं करे, हमें करना है। वो एक बात थी, वो एक ऐसी लाइन थी जिसने हमें खूब मोटिवेट किया और बिज़नेस को मतलब फर्श से अर्श तक लेके गए और मुंबई जैसे स्टेशन को हमने ज़ीरो से टॉप पर पहुंचाया। और आज सरिता जी की मेहनत का, राहुल जी की मेहनत का नतीजा है कि आज मुंबई में हमारी टीम का एक तरफा राज है और ये एक कमिटमेंट है। और ये एक देखिए उस समय नुकसान भी हो रहा था, इनकम भी नहीं आ रही थी, लोग भी नहीं थे, सेंटर भी नहीं थे, प्रोडक्ट डिलीवरी सिस्टम भी नहीं था, सब कुछ नए जीरो से स्टार्ट करना था। जब सब कुछ, तो वो महावीर सारन जी एक बात बोलते थे उस समय कि जब माहौल पक्ष में होगा तो गधा भी आरसीएम करेगा। है जो विपरीत माहौल में करके दिखाए। सरिता जी और राहुल जी की वो फैमिली है जिन्होंने विपरीत माहौल में करके दिखाया। आप पर मुझे गर्व है। बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you sir, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने इतने अच्छे शब्दों में सरिता मैम को धन्यवाद बोला, बहुत बहुत धन्यवाद सर, और बहुत बहुत शुभकामनाएँ भी आपने दिया, तो वह thank you so much sir. और हम चाहेंगे कि शायद जयनारायण सर भी ट्रेवलिंग में हैं, तो हम सभी सरिता मैम की और हमारी अपलाइन के लिए एक बार चाहेंगे जोरदार तालियों से उनको सम्मान देना चाहेंगे, क्योंकि वो ट्रेवलिंग में है तो हम उनको इनवाइट नहीं कर पा रहे हैं, वो शायद नहीं जुड़े हैं। तो आगे हम उनको वाकई में बहुत बहुत धन्यवाद सभी अपलाइन का, क्योंकि अपलाइन अगर जिस रास्ते पे हमें बताती है कि इस तरीके से चलना चाहिए, और आज सरिता मैम ने उस रास्ते पे चलकर साबित करके दिखा दिया है कि अगर आप अपलाइन का कहना मानते हैं, अपलाइन का सपोर्ट लेते हैं, तो आप भी लीडर बन सकते हैं। तो thank you, thank you so much. और आगे हम सरिता मैम को माइक हैंडओवर करेंगे कि वो अपने परिवार को इनवाइट करें जिनका सबसे ज्यादा सपोर्ट रहता है, यानी कि लाइफ पार्टनर का। तो हमारे बीच में राहुल सर है, तो हम राहुल सर को इनवाइट करना चाहेंगे जोरदार तालियों के बीच में। Please welcome sir, Rahul sir, please welcome.
Most welcome sir, most welcome.
Welcome sir, welcome.
Most welcome Gurudev.
Welcome Gurudev, welcome sir, स्वागत है।
हमारे मायके में आपका स्वागत है सर।
राहुल सर भी ट्रैवलिंग में है।
कहाँ छुपे हैं?
<laughs> राहुल सर भी ट्रैवलिंग में है शायद।
ओके।
ओके सरिता मैम, फिर आप अपने फैमिलीज को इनवाइट कर लीजिए।
आज हमारे बीच मेरी मम्मी भी आई है, लेकिन वो मराठी में बात करेंगी। आ, तो स्नेहा जी आप सुन रहे हो तो माइक का हैंड राइज कीजिए और आगे आ जाइए।
Welcome Sneha ji, welcome.
स्नेहा समृद्धि जी आप हैंड राइज कीजिए ताकि मैं आपको अनम्यूट का ऑप्शन दिया जा सकता है। तब तक मैं आगे ले ले सकती हूँ। मेरा बेटा मेरे साथ है और आज वो
नेहा जी हो गई है अनम्यूट मैम।
स्नेहा जी हो गई है। हाँ।
यस।
जय RCM, जय RCM. मैं सरिता जी की बहन हूँ। I am proud of her. He is she is very hard working woman और मेरा बहुत सपोर्ट है उनको और मुझे मतलब अ, इतना इतना प्राउड फील हो रहा है उसके बारे में, तो उसके लिए मेरे पास वर्ड्स भी नहीं है। एक मिनट, अ, सरिता जी के मम्मी से बात कीजिए आप।
नमस्कार, जय जय RCM. माझी मुलगी भरपूर काम करते, व्यवस्थित आहे, मुलासारखं काम करते. आज तिचे पप्पा पण नाही, तीर्थयात्रेला गेले, त्यांनी पण आशीर्वाद दिला असता. आम्हाला गर्व आहे आमच्या मुलीचा.
आंटी जी प्रणाम।
thank you.
प्रणाम मम्मी जी, प्रणाम। और वाकई में सरिता मैम का ये बिल्कुल खूबसूरत परिवार, ब्यूटी परिवार हम कहेंगे। बिल्कुल आज देख रहे हैं सभी लोगों की आँखों में आँसू है, क्योंकि ये दर्द नहीं है, ये खुशी है। ये खुशी के आँसू आज आप सभी के आँखों में से हैं। तो हम सरिता मैम की मम्मी ने क्या कहा तो हम सरिता मैम से सुनना चाहेंगे। Please welcome ma'am.
Mummy ने कहा कि प्राउड फील करता हूँ, बेटा नहीं है लेकिन बेटे जैसे काम कर रही है।
Thank you, thank you Sarita ma'am. वाकई में आपने बेटी नहीं बेटा बनकर दिखाया है और हम सभी अपराजिताएँ और हम सभी अपलाइन हमेशा आपका सहयोग करेंगे, हमेशा आपका समर्थन देंगे, हमेशा आप किसी भी परिस्थिति में हो हम, हम सभी बहनें आपका हमेशा सपोर्ट करेंगे। तो thank you. और आगे हम, आ, इनके ही लाइफ लाइन से यानी कि पिलर,
सरोजिनी मैम काव्य बोलना चाहता है और मेरे सासू माँ बोलनी चाहते हैं, तो दो मिनट।
जी जी आप इनवाइट कर लीजिए ma'am.
One P M J R C M मेरा नाम।
एक मिनट, एक, एक मिनट।
Welcome Kavya ji, most welcome.
Future diamond Kavya Kamble ji, please welcome.
So sweet,
one P M J R C M.
I love you बेटा।
जय RCM.
मैं मेरे मम्मी पापा जैसा बनना चाहता हूँ।
मोटा नहीं बोल।
हाँ, मैं मेरे मम्मी पापा जैसा बनना चाहता हूँ। RCM का प्रोडक्ट मुझे बहुत पसंद है। वन पी एम जे RCM.
<laughs> वो बोल रहा है कि मुझे मेरे मम्मी पापा जैसे बनना है बड़ा होके, और RCM के प्रोडक्ट मुझे बहुत पसंद है।
बहुत ही शानदार, वाकई में ये बहुत ही प्राउड की बात है कि आपका बेटा आपके जैसा बनना चाहता है। बाहरी दुनिया में अगर आप देखें तो लोग कहेंगे हम उनके जैसा बनना चाहेंगे, हम यहाँ पे नाम लेना नहीं चाहेंगे, फिल्मी एक्टर का रोल लोग कहते हैं कि हम इनके जैसा बनना चाहेंगे, लेकिन आरसीएम में ऐसे संस्कार हैं कि आपका बेटा, आपकी बेटी कहती है कि हमें मम्मी पापा जैसा बनना चाहिए।
Most
बने
सरोजनी मैम, सरोजनी मैम मेरी सासू माँ बोलना चाहते हैं।
most welcome mummy ji, most welcome.
जी जी बिल्कुल, वेलकम सासू माँ।
Welcome mummy, welcome.
Yes,
जय आरसीएम, सबके लिए नमस्कार। मैं राहुल सर की माँ बात कर रही हूँ। मेरे बहू बेटे बहुत अच्छे आरसीएम करते हैं, घर पे बिल्कुल रहते नहीं, चार चार दिन भी नहीं रहते। मेरा एक पोता और मैं साथ में रहता हूँ। मेरे बहू बहुत काम करके, इतना करके भी मेरे को करने नहीं देती, हाथ में खाने की थाली देती, इतना काम करती। मेरे जैसे बहू की सबके लिए मिलना चाहिए। जय आरसीएम। राहुल का मेरा बेटा चार दिन घर पे नहीं रहता है। मैं बोलती बेटा चार दिन तो रहा घर पे, मेरे को अच्छा नहीं लगता, मेरे को दिल नहीं लगता है बोलती, लेकिन नाव कमाना बड़ा होना इसीलिए सब करना पड़ता है। जय RCM।
thank you, thank you very much. ये मेरी पूरी सपोर्ट सिस्टम है और इनके वजह से मैं आज आगे बढ़ रही हूँ। Thank you, thank you very much. आइए Sarojini ma'am.
Thank you, thank you Sarita ma'am. ये आपका प्यार है कि आ, आप इतने अच्छे तरीके से हर एक चीज को मैनेज करती हैं, अच्छे से अच्छे रिलेशन बना के रखती हैं, और ये आरसीएम के संस्कार है। तो वा-, वाकई में बहुत ही शानदार सरिता मैम, आपको बहुत बहुत बधाई कि आपको इतने सारे लोगों से बहुत सारा प्यार मिलता है।
सरोजनी मैम,
जी मैम,
समृद्धि मेरे चार नंबर बहन आ गई है, तो समृद्धि टाइम थोड़ा कम है, आप थोड़े कम शब्द में बोलिए। आइए समृद्धि, आपको अनम्यूट का ऑप्शन दे दिया है।
वेलकम, वेलकम बहन जी, welcome.
Most welcome sister, most welcome.
hello. Hello, जय आरसीएम सबको।
हाँ बोला।
अ, मैं उसकी छोटी बहन हूँ। ये मेरा सा छोटा सा बेटा है। अ, सरिता हमारे लिए हमारे घर की, जैसे आपके आरसीएम की आन बान शान है, वैसे हमारे घर के आन बान शान है। मेरे हर एक प्रॉब्लम में वो हम लोगों के साथ हमेशा खड़ी है। जैसे आप लोगों के साथ वो बाहर भी है, वैसे वो फैमिली मेंबर भी, भी बहुत अच्छी सिस्टम सपोर्ट हम लोगों को करती है। हम चारों बहनें ही है, हम लोगों को भाई नहीं है, पर हम लोगों में भाई का रोल वो निभाती है। किधर भी जाना है, किधर भी आना है, रात का समय ना देख के आ देख के, अभी वो कभी भी हमने एक कॉल पे वो आती है। कुछ भी लगे, कितना भी कुछ करे, हम लोग बहुत उस पे प्राउड फील करते हैं। वो बचपन से बहुत हिम्मत वाली है और उसने वो कर दिखाया है। बहुत ज्यादा हिम्मत वाली है वो, मतलब हर एक प्रॉब्लम को वो फेस करने वाले, वो है, इतनी अच्छी है वो। हम लोगों का पूरा सिस्टम, हम लोग बहुत पूरे फैमिली में हम लोग पूरा बहुत प्राउड फील करते जब RCM.
Thank you Samruddhi, <laughs> Samruddhi thank you. Time की कमी है हमारे पास, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you very much.
हाँ, हाँ। Uh, Sarita जी, परिवार में आपके और भी कोई हैं?
bye.
नहीं तो हम टेक्निकल।
Yes, मामा ससुर जी है, अ, शिवाजी कामले जी, मैं आपको अनम्यूट का ऑप्शन देते हैं। टाइम लगभग हो चुका है, फटाफट एक एक लाइन में। आ, अ, शिवाजी अंकल जी, आपको मैंने अनम्यूट का ऑप्शन दे दिया है, माइक को टच कीजिए।
हेलो,
हाँ बोलिए।
हाँ, एवरीबॉडी जय धन्यवाद अभिनंदन और सभी अपराजित महिलाओं को मैं तहे दिल से धन्यवाद देता चाहता हूँ। और आज के होस्टिंग जो मैं, सरोजी मैडम ने जी किया, जिनका होस्टिंग खतरनाक होता है, ये प्रोग्राम हिट होता है। तो सरोजी मैडम को मैं तहे दिल से यहाँ पे धन्यवाद देना चाहता हूँ। और बीसी सर को तो हमारे गुरु है, तो गुरु से ही पूरा भारत चल रहा है, तो बीसी सर को मैं धन्यवाद, धन्यवाद देना चाहता हूँ। तो बीसी सर जब फर्स्ट टाइम कर्नाटक में आए 2006 में, तब इचलकरंजी में आए थे। वो मैं तो बेलगांव से राम सर, सरिता, हम सब लोग 3 ट्रैक से लेके वहां पे गए थे और हमारी पूरा फैमिली भी वहां पे थी, मतलब जितनी हमारी फैमिली थी वहां पे भी हम गए थे। तब राहुल जी के माध्यम से, बीसी जी, टीजी जी के माध्यम, बीसी सर के माध्यम से यहाँ पे सेमिनार हुआ था इचलकरंजी में, महाराष्ट्र में। तो इचलकरंजी के माध्यम से फुल डे का सेमिनार विथ ट्रेनिंग वहां पे हुआ। तो हमारे ठान लिया, जब हम आरसीएम करेंगे करने तक, ये तक आरसीएम ही करेंगे, हमने ठान लिया। उसका एकमात्र नतीजा कि आज का प्रोग्राम लाइव प्रोग्राम हम देख रहे हैं। तो हमारे, अ, सरिता जी ने।
अ, सरिता मैम शायद उनका माइक बंद हो गया है।
हाँ आए अभिषेक भाई आ चुके हैं।
अच्छा अच्छा, ओके ओके ओके। आ, बहुत ही शानदार, वाकई में सरिता मैम आपकी फैमिली के अंदर, दिल के अंदर आरसीएम है। आज आप लोगों ने देखा होगा हर एक फैमिली आरसीएम में है और वाकई में इतनी शानदार फैमिली हमने तो कभी नहीं देखी। और आज आप देख भी रहे होंगे तो हमारे बीच में हमारे भाई और इस सिस्टम को हमें देने वाले और इस सिस्टम को हमेशा आगे बढ़ाने वाले वन पीएम की आन बान शान हमारे भाई अभिषेक चावड़ा सर है। तो जोरदार तालियों से हम welcome करेंगे उनका।
Most welcome sir, most welcome भाई।
Welcome भाई, welcome.
Please welcome sir.
Thank you, thank you everyone.
Welcome sir, welcome.
Most welcome.
Welcome भैया जी
Sir.
जी, समय शॉर्ट है, छोटे से मैं अपनी बात कहना चाहता हूँ। जब इनकी मम्मी को सुन रहा था तो वो कहना ये चाह रही थी कि मारी छोरी के छोरों से कम है क्या, है ना। और जो परिवार की जो फीलिंग है वो साफ नजर आ रही थी कि उनका मन भर ही नहीं रहा था कितना आपके बारे में वो विचार रखते हैं। और मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि ये जो वन पीएम मंच की जो सफलता है ना, इसका सारा श्रेय आप सारी अपराजिता बहनों को जाता है, क्योंकि उस इंस्टीट्यूट का नाम ज्यादा फेमस होता है जहाँ के बच्चे अच्छी रैंक से पास होते हैं, है ना। तो इसलिए वन पीएम का नाम ज्यादा है क्योंकि आप सब लोग हाई रैंक कर हैं, आप सब लोग कमाल कर रहे हैं, लाखों लोगों के लिए आप एग्जाम्पल हैं और कई दिलों की प्रेरणा है, कई लोगों की जिंदगियों को जगा रहे हैं और सारे सपने हमारे इसीलिए सच हो पा रहे हैं क्योंकि हम सब मिलजुल कर आगे बढ़ रहे हैं। तो thank you. और सरिता मैम, आपका कॉन्फिडेंस कमाल है, आपसे इंस्पायर मैं भी हुआ जब बीसी सर बॉम्बे से लौटे और उन्होंने आपकी जो तारीफ की, मैंने बाद में सारे वीडियोस देखे और मैंने जो देखा बहुत इंस्पायर हुआ मैं आपसे। तो thank you, thank you very much. और आप सब अपराजिता बहनों को दिल से धन्यवाद इतना मन लगा करके रिजल्ट देने के लिए, और thank you.
Thank so much sir, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि समय बहुत ज्यादा हो चुका है तो हम लास्ट में सिर्फ दो साथियों को और लेंगे।
Thank you भाई, thank you.
आप सभी साथियों से हम माफी चाहेंगे क्योंकि समय की बाध्यता है। तो आगे हम इनवाइट करना चाहेंगे कंचन शुक्ला जी को। प्लीज welcome sir. और जी मैम भी बैठी हुई है साथ में, तो most welcome sir.
Thank you the, thank you so much. Sarita दीदी को, सरिता दीदी को बहुत बहुत बधाई। गर्व है हमें कि आपके मार्गदर्शन में हम लोग काम कर रहे हैं।
Welcome sir.
और सरोजनी मैम, आपकी होस्टिंग लाजवाब है, हम लोगों को बहुत पसंद है। समय कम है और नहीं बोलेंगे। थैंक यू सो मच, हमें गर्व है हम आपकी टीम से हैं।
Thank you so much ma'am. Sarita दीदी, आज का प्रोग्राम वाकई में बहुत शानदार रहा और मुझे गर्व है कि हम आपकी टीम का हिस्सा हैं दीदी। समय कम है दीदी, थैंक यू सो मच। जय RCM.
Thank you, thank you so much. आप ब्यूटीफुल कपल को बहुत बहुत धन्यवाद। और आगे हम इनवाइट करेंगे पूजा चंद्रा मैम को। Please welcome ma'am.
Thank you so much Sarojini ma'am, बहुत अच्छी लाजवाब होस्टिंग और सभी गुरुदेवों को मेरा नमन है, बहुत बहुत धन्यवाद है। और सरिता मैम का क्या कहना, बस उन्हें यहीं से सैल्यूट करती हूँ कि मैं उनकी टीम में हूँ, मुझे गर्व है कि आज मैं उनकी टीम में हूँ। और मैं क्या कहूँ, लाजवाब presentation.
Every day 1 PM JRCM super hosting and super session. Proud of you Sarita ji Rahul sir के लिए एक बार जोरदार तालियाँ। सभी अपराजिता बहनों को, गुरुदेव बीसी सर को भी नमन, बहुत बहुत धन्यवाद। जय RCM, thank you very much.
Thank you, thank you so much. और लास्ट में इस मीटिंग का समापन करने के लिए और व्यू को देने के लिए, क्योंकि हमारे पास में टाइम नहीं है, तो एक ही अपराजिता, सीनियर अपराजिता को हम लेना चाहेंगे। तो आपकी जोरदार तालियों के बीच में Kshama ma'am, please welcome.
Thank you thank you so much Sarojini ji, शानदार होस्टिंग रही आपकी। और सरिता जी बहुत बहुत बधाई आपको, बहुत शानदार आज आपका सेलिब्रेशन रहा। टाइम की कमी के कारण बहुत सारे साथी का फीडबैक नहीं ले पाए तो कोई बात नहीं, लेकिन इसी तरह से आप आगे बढ़िए। इतना अच्छा परिवार है आपका, इतने अच्छे आपके लाइफ लाइन है, इतने अच्छे अपलाइन है, तो सभी का मार्ग, आपका मार्गदर्शक इतने सारे बने हुए हैं, तो आप इसी तरह जीवन की ऊंचाइयों को ऐसे ही छुए और खुशियों से भरा आपका जीवन हो, इसी शुभकामनाओं के साथ हम सारी अपराजिताएं बहनें आपको इसी का शुभकामनाएं देते हैं। हम सब आपके साथ हैं, जिनको हम लोग नहीं ले पाए उनके लिए क्षमा चाहेंगे। और समय की क्योंकि पाबंदी है, टू पी एम शुरू करना है। किसी ने पूछा था टू पी एम का लिंक क्या है, तो यही लिंक रहता है, आप इसी लिंक से जुड़िए। तो बहुत बहुत धन्यवाद सभी अपने स्लोगन के साथ आज के प्रोग्राम का यहीं पे समापन करेंगे। एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद सरोजनी जी को, जिन्होंने शानदार होस्टिंग की। तो कल के लिए आप सभी सादर आमंत्रित हैं, आइए अपने स्लोगन के साथ। one P M जय RCM, every day one.
Thank you, thank you so much.